क्या आपका सीमन मतलब वीर्य पतला है, स्पर्म काउंट्स मतलब शुक्राणु की मात्रा भी कम है और सेक्स टाइमिंग भी नहीं है, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए ही बनाई गई है ताकि आप अपने वीर्य को गाढ़ा कर सकें, स्पर्म काउंट्स मतलब शुक्राणु की मात्रा को भी बढ़ा सकें और तो और सेक्स टाइमिंग भी बढ़ा सकें। लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले ये जानना ज़रूरी है कि ये समस्या किन कारणों से होती है, इसके लक्षण क्या हैं और इस समस्या से छुटकारा कैसे पाएं। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। Hello friends, welcome to Ayurveda health and wealth. पहले बात करते हैं कि किस उम्र में वीर्य बनना शुरू होता है। तेरह से उन्नीस साल तक स्पर्मेटिक कॉर्ड में शुक्राणुओं का निर्माण शुरू नहीं होता है। इसकी शुरुआत लगभग ग्यारह से तेरह साल के बीच ही होती है और सत्रह से अठारह साल तक इसकी प्रक्रिया में तेजी आ जाती है। अंडकोश से निकलकर शुक्राणु इसके ऊपरी हिस्से में तकरीबन एक महीने तक सक्रिय रहते हुए इकट्ठा रह सकते हैं। जहां तक बात है शुक्राणुओं के बनने के पूरी प्रक्रिया की, तो इसमें करीब बहत्तर दिन का समय लग जाता है, यानी कि ये शुक्राणु स्पर्मेटिक कॉर्ड से बनना शुरू होकर जिंदगी भर बनते रहते हैं। शुक्राणुओं के निर्माण में हमारे ब्रेन के पिट्यूटरी ग्लैंड, एफएसएच हार्मोन्स और टेस्टीज से निकले टेस्टोस्टेरोन हार्मोन आदि की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इसलिए इन हार्मोन्स की कमी होने पर शुक्राणु नहीं बन पाते हैं। अगला टॉपिक है वीर्य बनने में कितना समय लगता है। अगर शुक्राणुओं के बनने की शुरुआत से अंत तक का समय देखें तो एक नई स्पर्म सेल के निर्मित होने में करीब दो तीन महीनों का समय लग जाता है। यहाँ ये भी जान लेना आवश्यक है कि एक औसत शुक्राणु का औसत उम्र पुरुषों के शरीर में केवल कुछ ही हफ्तों का होता है। और अब बात करते हैं उन फाइव कॉजेज मतलब पांच कारणों की जिससे आपका सीमन यानी वीर्य पतला हो चुका है। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि अगली नॉलेजेबल और हेल्थफुल वीडियो कभी मिस न करें। तो पहला और सबसे कॉमन कॉज है लो स्पर्म काउंट्स। वीर्य पतला होने का सबसे बड़ा कारण शुक्राणुओं की कमी हो सकता है। इसे मेडिकल भाषा में अल्पशुक्राणुता मतलब ओलिगोस्पर्मिया भी कहा जाता है। एक मिलीलीटर वीर्य में एक दशमलव पाँच करोड़ शुक्राणु से कम होने पर शुक्राणुओं की कमी हो जाती है। अब आते हैं दूसरे कारण पे और वो है फ्रीक्वेंट एजैक्यूलेशन। बार बार वीर्य निकलने से वीर्य में पतलापन आ सकता है। अगर कोई आदमी दिन में कई बार मास्टरबेट मतलब हस्तमैथुन करता है या यौन क्रिया करता है तो हो सकता है कि उसके शरीर में स्पर्म क्वालिटी यानी वीर्य की समान मात्रा या गुणवत्ता उत्पन्न करने के लिए काफी समय न हो। और अब आता है तीसरा कारण, जिंक डेफिशिएंसी। शरीर में जिंक की कमी होना भी वीर्य पतला होने का एक मुख्य कारण हो सकता है।
चौथा कारण है प्रीमेच्योर इजैक्यूलेशन, आदमी की इच्छा के अगेंस्ट अचानक से उसका वीर्य निकलना, जैसे किसी लड़की से फोन पर बात करते हुए अचानक से चिपचिपा पानी निकलना, पोर्न मूवी देखते हुए चिपचिपा पानी निकलना और यहाँ तक किसी लड़की के कांटेक्ट में आते ही अचानक से वीर्य निकलना, उसे प्रीमेच्योर इजैक्यूलेशन कहते हैं। अगर आपको ऐसी समस्या है तो आप इस आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने बताया है कि आप किस तरह से इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं, वो भी हमेशा के लिए। और अब आता है आखिरी कारण, और वो है वैरिकोसील, पुरुष के टेस्टिकल मतलब वृषण और स्क्रोटम मतलब अंडकोश की थैली की नसों की बीमारी। कुछ कारणवश जब इन नसों में सूजन आ जाती है तब वेरिकोसील की समस्या पैदा हो जाती है। इस समस्या से ग्रस्त लोगों को कभी भयानक दर्द, स्क्रोटल पेन या कभी संतानहीनता, मेल इनफर्टिलिटी की दिक्कत आ जाती है। तो फ्रेंड्स, कैसे आप अपना सीमन गाढ़ा कर सकते हैं, स्पर्म काउंट्स कैसे बढ़ा सकते हैं और साथ ही साथ टाइमिंग को भी कैसे बढ़ाएं। तो जैसा कि आप देख ही रहे होंगे, इस प्रोडक्ट का नाम Sarah Semen Forte है। ये 100% आयुर्वेदिक है और सबसे अच्छी बात, इस प्रोडक्ट के कोई साइड इफेक्ट्स भी नहीं है, मतलब ये प्रोडक्ट 100% सेफ है। आपके स्पर्म काउंट्स कम हैं तो ये स्पर्म काउंट्स भी बढ़ाएगा। और आप इस प्रोडक्ट को ऑर्डर करना चाहते हैं तो आपको स्क्रीन पर WhatsApp Number दिख रहा होगा। आप उस नंबर पर अपना नाम, फ़ोन नंबर और अपना एड्रेस पिन कोड के साथ इस नंबर पर सेंड कर सकते हैं। लगभग 3 से 4 दिन लगेंगे इस प्रोडक्ट को आपके पास आने में। ये आपके पास कैश ऑन डिलीवरी पर मिल जाएगा और इसे यूज़ करने का तरीका है कि सुबह खाना खाने के आधा घंटा पहले या फिर आधा घंटा बाद इस प्रोडक्ट को गर्म दूध के साथ 2.5 ग्राम लें और रात को भी आपको ऐसे ही लेना है। और इसकी इंग्रेडिएंट मतलब सामग्रियों की बात करें तो इसमें है सतावरी, अश्वगंधा, शिलाजीत, सफ़ेद मूसली, कृष्णा मूसली, बिदारीखंड, कौच बीज, मस्तगी, बीजबंद, सैलाब मिश्री और अकरकरा जैसी जड़ी बूटियां हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया होगा। अब आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.